साई की बात। बच्चे, तेरे सारे काम बनेंगे मेरे बच्चे, तेरे सारे काम बनेंगे। जानते हो क्यों? क्योंकि तुम्हारा नेक दिल है, तुम साफ मन के हो मेरे बच्चे, और तुम मेरे बहुत प्रिय बच्चे हो, बहुत खास बच्चे हो मेरे। ऐसे कैसे मेरे बच्चे तुम्हारे काम नहीं बनेंगे? तुम्हारे ज़िंदगी में जहाँ भी कमी आई है उसे मैंने पूरा किया है ना मेरे बच्चे, और जहाँ भी कमी आएगी उसे मैं पूरा करूँगा मेरे बच्चे। विश्वास रख अपने साईं पर, तेरे साथ ना कभी कुछ गलत नहीं होने दूंगा, कभी भी मेरे बच्चे। और जिन लोगों ने ना तुझसे रिश्ते नाते ही ख़त्म कर दिए, सिर्फ वक्त के हिसाब से वो तेरे साथ खड़े थे, तेरे सुख में वो तेरे साथ थे और तेरे बुरे वक्त में वो तेरा हाथ छोड़कर चले गए। तो मेरे बच्चे ये याद रखो, उनके लिए दुख मत मनाओ, क्योंकि मेरे बच्चे वो तुम्हारे अपने थे ही नहीं। जो अपने होते हैं ना वो कभी बुरे वक्त में साथ नहीं छोड़ते। लेकिन तेरा साईं है ना, तेरा साईं तेरे साथ कुछ गलत नहीं होने देगा। अब तेरे सारे काम बनेंगे, तुम देखना मेरे बच्चे, और तेरे साथ कुछ भी गलत नहीं होगा। जहाँ भी जिन लोगों ने भी तेरे लिए दरवाजे बंद कर दिए हैं ना, अब तेरे तकदीर के दरवाजे मैं खोलूंगा मेरे बच्चे। तू देखना, जो तेरे कर्म है ना, जो तेरे पुण्य कर्म है, वो अब आएंगे मेरे बच्चे, उसका फल तुझे मिलेगा और तेरी तकदीर को मैं बदलूंगा, क्योंकि तुमने अपने साईं के पैर पकड़ लिए हैं मेरे बच्चे। अब जब तुमने मेरे पैर पकड़ ही लिए हैं, मेरे चरण पकड़ लिए हैं ना, तो बिल्कुल भी चिंता मत करना, बिल्कुल मत करना मेरे बच्चे। तुमने बहुत सब्र किया है, मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, तुमने बहुत संघर्ष किए हैं, वो सब तुम्हारे साईं ने देखा है मेरे बच्चे, मैंने सब देखा है। अब तेरा इंतज़ार ख़त्म होने जा रहा है मेरे बच्चे। जितना तुमने मांगा था ना, उससे कहीं दुगना मैं तुम्हें दूंगा मेरे बच्चे। तुम्हारा इंतज़ार ख़त्म होने वाला है। बस अपने साईं पर दृढ़ विश्वास रखना और आगे बढ़ते चलना मेरे बच्चे। जो भी कमी है ना तेरे ज़िंदगी में, वो मैं सब पूरी करूंगा मेरे बच्चे, सब पूरी करूंगा। चाहे वो तुमने मुझसे मांगा हो या ना मांगा हो, पर मैं सब पूरी करूंगा मेरे बच्चे। बस अपने साईं की रज़ा में रहना सीख लो मेरे बच्चे। अगर अपने साईं की रज़ा में रहोगे ना, राज़ी रहोगे, तो तुम्हें सब प्राप्त होगा, सब मेरे बच्चे। और सुनो, तुम्हारी किसी से ना भेंट होगी मेरे बच्चे। कोई तुम्हारा पुराना जान पहचान वाला था मेरे बच्चे, जिसे तुम बहुत पसंद भी करते थे, तो मेरे बच्चे उनसे तुम्हारी भेंट भी होगी मेरे बच्चे, और यूं ही चलते फिरते ही होगी मेरे बच्चे, तुम देखना।
और सुनो, जिस फैसलों की तुम बातें करते हो ना मेरे बच्चे, तुम्हारे फैसले मैं करूँगा और कभी भी अपने साईं के फैसलों पर संदेह मत करना मेरे बच्चे, कभी शक मत करना, क्योंकि मैं जो फैसला लूँगा वो तुम्हारे लिए लूँगा मेरे बच्चे। तुम्हारा सम्मान भी होगा और तुम्हें अहमियत भी मिलेगी मेरे बच्चे, बिल्कुल भी चिंता मत करना। और सुनो, कुछ मेरे बच्चे ऐसे हैं जो अपने बचपन को याद करते हैं, तो मेरे बच्चे मैं तुम्हारा बचपन लौटाऊंगा, फिर से लौटाऊंगा, किसी और ज़रिए से, किसी और रूप में मेरे बच्चे। तुम अपने बचपन को ना दोबारा से देखोगे, अपने आप को दोबारा से बड़ा होते देखोगे, अपने आप की यादें ताज़ा करोगे मेरे बच्चे, और तुम्हें वही खुशी मिलेगी जब तुम्हें उस बचपन में मिलती थी। तुम देखना मेरे बच्चे। और सुनो मेरे बच्चे, तुमने ना कुछ चीज़ों को संजो कर रखा हुआ है। तुम्हारी बहुत सारी यादें एक अलमारी में कैद है मेरे बच्चे। कुछ यादें बहुत अच्छी भी हैं और कुछ तुम्हें दर्द भी देती हैं, मैं जानता हूँ मेरे बच्चे। लेकिन अगर अच्छी यादें हैं ना तो उसे याद किया करो, और अगर बुरी यादें हैं ना तो उसे एक कोने में बंद ही रहने दो मेरे बच्चे। वही तुम्हारे लिए अच्छा होगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम अपने अतीत में वापस जाकर उन बुरी यादों को याद करो और परेशान रहो। मैं बिल्कुल नहीं चाहता। मैं चाहता हूँ कि तुम आगे बढ़ो भविष्य की तरफ, और जिस कल की चिंता में तुम रहते हो ना, तो आज वही है तुम्हारा कल, आज वही जिसे तुम जी रहे हो ना, जिसकी तुम चिंता करते थे, आज वही वो कल है मेरे बच्चे। और आने वाला भविष्य में भी ऐसा ही कोई कल होगा मेरे बच्चे, जो तुम्हारा वर्तमान बनेगा। जब तुम अब चिंता नहीं करते हो ना, तो बात की क्यों करते हो मेरे बच्चे? जब तुम्हारा साईं तुम्हें यहाँ तक ले आया तो आगे भी ले जाएगा। जब तुम्हें इतनी मुसीबतों से निकाल कर, जहाँ तुम फंसे हुए थे वहाँ से निकाल कर मेरे बच्चे, मैं तुम्हें निकाल कर बहुत आसानी से सुरक्षित यहाँ तक लेकर आया हूँ। तुम पर एक उंगली भी नहीं उठने दी मैंने, तुम पर एक आंच भी नहीं आने दी, तो फिर किस बात की चिंता करते हो तुम? मत किया करो मेरे बच्चे। और सुनो, मैंने भेजा था किसी को तुम्हारे पास सेवा के लिए, और तुमने बहुत अच्छे से उसकी सेवा की मेरे बच्चे, और तुमने मेरा जाप भी सुनाया है ना मेरे बच्चे। मुझे बहुत अच्छा लगा मेरे बच्चे। तुम ही हो जो ऐसा कर सकते हो। जो तुम्हारा साफ मन है ना मेरे बच्चे, बस वही मुझे बहुत भाता है मेरे बच्चे, क्योंकि तुम्हारे अंदर ना कोई छल कपट नहीं है, किसी के लिए तुम बुरा नहीं सोचते। और लोग हैं तुम्हारे घर परिवार में जो हमेशा तुम्हारे बारे में गलत ही सोचते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ना तुम कभी किसी के बारे में गलत नहीं सोचते, किसी का बुरा नहीं चाहते, सिर्फ और सिर्फ ये चाहते हो कि तुम सही रहो, तुम सुरक्षित रहो। तो हाँ मेरे बच्चे, तुम सुरक्षित हो, अपनी साईं की छत्र छाया में तुम सुरक्षित ही हो मेरे बच्चे, बिल्कुल सुरक्षित हो।
और मैंने तेरे लिए योजना बना ली है मेरे बच्चे। अब तुम देखना, वो योजना तुम्हारे सामने प्रत्यक्ष रूप से आएगी मेरे बच्चे, और तुम्हें समझ में तब आ जाएगा कि तुम्हारा साईं क्या चाहता है। और सुनो मेरे बच्चे, पैसों के लिए, पैसे पाने के लिए कोई उपाय जो तुम कर रहे हो ना, तो पैसा ऐसे नहीं आता मेरे बच्चे, लक्ष्मी ऐसे नहीं आती। पैसों के लिए कोई उपाय करने की या किसी से कुछ पूछने की कोई ज़रूरत नहीं है मेरे बच्चे। बस तुम मेरा नाम जाप करते रहो। जैसे जैसे तुम मेरा नाम जाप करोगे ना, वैसे वैसे तुम्हारे सारे रास्ते खुलते चले जाएंगे और तुम्हारे घर में बरकत होनी शुरू हो जाएगी मेरे बच्चे, और पैसों की तो भरमार हो जाएगी। जिस पैसों के पीछे तुम भाग रहे हो ना, वो पैसा अपने आप तुम्हारे घर चलकर आएगा मेरे बच्चे, और तुम्हारे घर पर बहुत बरकत होगी। किसी के पीछे भागो मत, किसी मंत्र के पीछे, किसी उपाय के पीछे या किसी इंसान के पीछे नहीं मेरे बच्चे, तुम ठगे जाओगे। सावधान रहो ठगियों से मेरे बच्चे। और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ कि तुम्हारा स्वास्थ्य बिल्कुल भी ठीक नहीं है मेरे बच्चे, और जो तुम्हें परहेज बताए गए हैं तुम बिल्कुल भी परहेज नहीं करते हो। खाने पीने में मेरे बच्चे बिल्कुल भी नहीं करते हो, सब कुछ खाते हो, साथ साथ दवाइयाँ भी ले रहे हो, तो कैसे असर होगा मेरे बच्चे, कैसे तुम ठीक होगे? थोड़ा तो परहेज करो ना मेरे बच्चे। तुम छोटे बच्चे नहीं हो कि मैं तुम्हें बार बार समझाऊं या डांटूं। नहीं मेरे बच्चे, खुद समझो ना। अगर तुम ठीक नहीं रहोगे तो अपने परिवार की जिम्मेदारी कैसे उठा पाओगे मेरे बच्चे? तो मेरे बच्चे, अपने आप को थोड़ा संभालो, अपने आप पर थोड़ा सा नियंत्रण रखने की कोशिश करो मेरे बच्चे, और खान पीन पे भी ध्यान लगाओ मेरे बच्चे। और सुनो, जिन मेरे बच्चों का मुकदमा चल रहा है ना, वो अध्याय बारह पढ़े मेरे बच्चे। साईं सचरित्र का अध्याय बारह पढ़े, तुम्हारे मुकदमे, तुम्हारे कानूनी काम वो सब खत्म हो जाएंगे मेरे बच्चे, सारा सब कुछ खत्म हो जाएगा। बिल्कुल चिंता मत करना। रोज़ मन से, सच्चे मन से मेरे बच्चे बारहवां अध्याय पढ़ना, तुम्हारा कल्याण होगा। तुम्हारा साईं तुम्हें आशीर्वाद देता है मेरे बच्चे, तुम्हारा बहुत कल्याण होगा। और मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, कदम कदम पर तुम्हारे साथ हूँ। मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है मेरे बच्चे, हमेशा तुम्हारे साथ है। कुछ मेरे बच्चों का कूलर पंखा भी खराब हो गया है, गर्मी बहुत है, जानता हूँ मेरे बच्चे, चिंता मत करना मेरे बच्चे, इसका इंतज़ाम भी तुम्हारा साईं बहुत जल्द करवा देगा मेरे बच्चे, तुम बिल्कुल चिंता मत करो। खुश रहो मेरे बच्चे, हमेशा खुश रहो। आज का Sai sandesh समाप्त हुआ।